हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी लोगों का Mom&Daughter's Recipes channel में। आज की जो रेसिपी है वो है आलू पराठा। और आलू पराठा तो बहुत लोग पसंद करते ही हैं, खास करके लोग ब्रेकफास्ट में इसे लेना बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। किसी भी टाइम पे खा सकते हैं आलू पराठे को और बहुत ही जल्दी बन जाते हैं। तो आलू के पराठे बहुत लोग अपने अपने तरीके से बनाते हैं, लेकिन ये हमारा तरीका है। तो चलिए आ जाइए हमारे किचन में, कैसे बनाते हैं आलू के पराठे बनाते हैं। ये देखिए आलू पराठे के लिए ये सब सामग्री हमने तैयार करके रखा है। तो सबसे पहले हमने पाँच छः आलू बॉईल कर लेना है। आलू से ही बनाए जाएँगे आलू पराठा। और ये देखिए हरी धनिया है, ये सब मसाले हैं, ये कटा हुआ प्याज है, ये हरी मिर्च है कटी हुई। तो धीरे धीरे करके हम एक एक मसाले को, और ये देखिए पराठा बनाने के लिए हमें गेहूँ का आटा लेना है। गेहूँ के आटे से ही हम आलू पराठे बनाएँगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे इसमें, सबसे पहले हम इस आटे को गूँथ लेंगे नॉर्मल तरीके से, जैसे हम रोटी वगैरह के लिए गूँथते हैं। तो इसमें थोड़ा सा नमक डाल के हम इसको गूँथ लेंगे, थोड़ा गीला गूँथेंगे। अब हमें आलू का मसाला फ्राई करना है। तो हमने एक पैन ले लिया है। तो कुछ लोग आलू के मसाले को कच्चा ही डालते हैं उसमें, आलू पराठे में, तो हम थोड़ा सा फ्राई करके डाल डाल रहे हैं, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो हमने थोड़ा तेल डाल दिया था। तेल डालने के बाद हमने देखिए जीरा है, थोड़ा सा सरसों दाना है, और उसके बाद थोड़ा सा हमने हींग डाला है इसमें टेस्ट के लिए। सबको अच्छे से हम इसको थोड़ा सा तड़कने देंगे, मसाले को भूनते रहेंगे हम। अभी डाल दिया हमने कटा हुआ हरी मिर्च और कटा हुआ प्याज। सबको थोड़ा छोटे-छोटे पीस में काट लेंगे हम। और हरी मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसको भी थोड़ा सा हम भूंज लेते हैं, प्याज हरी मिर्च को। प्याज थोड़ा भून चुका है। अब हम इसमें जो हमने आलू को मैश करके रखा था, बॉयल आलू को, अब हम इसमें सारा बॉयल आलू को डाल देंगे। अब हम इसमें धीरे-धीरे करके एक-एक मसाले डालेंगे। तो अभी हम डाल रहे हैं इसमें नमक डाला हमने स्वाद के अनुसार, ये डाला हमने थोड़ा सा garam masala. ये डाला हमने मेथी पाउडर, हल्दी, लाल मिर्च। यदि आप हरी मिर्च, यदि लाल मिर्च नहीं आप पसंद करेंगे तो आप स्किप भी कर सकते हैं। इन सारे मसालों को हमें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है तो हमारा आलू मसाला तैयार हो जाएगा। अब देखिए, हमने आटा गूँथ के रख लिया था। थोड़ा सा पहले ही गूँथ के रख लेना, कम से कम पंद्रह मिनट पहले। थोड़ा सा आटा भीग जाएगा तो बहुत ही अच्छे तरीके से बनेगा। आटा थोड़ा सा गीला रखेंगे, ज़्यादा भी नहीं और कड़ा भी नहीं, ताकि हमारा पराठा इजीली हमें बेलते हुए बने। तो आप ये देखिए कि हमने ये कुछ आलू के जो आ, मसाला बनाया था उससे गोल गोल ऐसे बना लिया है जितना हमें पराठा बनाना है। और इस तरीके से हम देखिए पराठे को बेल रहे हैं। मतलब आटे का पहले हम छोटा सा लोई बनाएँगे और उसके अंदर सारे मसाले को भर के इस तरीके से बेलेंगे। आटा बहुत अच्छे से हमारा तैयार था, इसलिए देखिए आलू पराठा हमारा फटा भी नहीं है और बहुत अच्छे तरीके से हमने इसको बेल लिया है। नहीं तो कई बार क्या होता है, पराठा बेलते समय फट जाता है। तो हमारा आटा आटा जो है प्रॉपर होना चाहिए भीगा हुआ। तो चलिए इसे सेक लेते हैं आलू पराठा को। तो इसके लिए हमने तवा गरम कर लिया था थोड़ा सा। मीडियम गरम था हमारा हमारा और इसमें हमने पराठा को डाल दिया है। अब पराठे को हमें दोनों साइड से सेकना है, थोड़ा वन साइड यदि हल्का सा सिक जाए उसके बाद हम इसको पलटी कर देंगे। तो ये देखिए ये देखिए इस तरीके से और हल्का सा तेल डालते हुए इसे, चाहे तो आप घी से भी इसे सेक सकते हैं जैसा आप पसंद करते हैं। तो हम इसे तेल से सेक रहे हैं। तो इस तरीके से चारों तरफ से सिक जाना चाहिए ताकि आलू भी अंदर से पक जाए अच्छे से। तो इसको दो से तीन मिनट लगेगा और ये बहुत अच्छे तरीके से दोनों साइड से सिक जाएगा। ये देखिए पराठा सिकने लगा है और कितना अच्छा दिखाई दे रहा है सिकने के बाद। देखिए दोनों साइड से बहुत अच्छे तरीके से सिक चुका है, मतलब ये पराठा हमारा तैयार हो चुका है। बस इसी तरीके से हम सारे पराठों को सेक लेंगे जितना पराठा हमें चाहिए। तो तरीका यही रहेगा। तो चलिए अब इसे पराठा तैयार हो चुके हैं तो इसको सर्व करके दिखाते हैं आपको। ये पराठे देखिए सब बन रहे हैं हमारे। और ये देखिए हमने सारे पराठे बना चुके थे और आप देखिए पराठे बनने के बाद कितने अच्छे लग रहे हैं वो। तो इस, इसे हमें खाने के लिए हमने थोड़ा सा दही लिया है। दही के साथ आलू पराठा बहुत ही अच्छा और टेस्टी लगता है। हम इसे तोड़ के भी आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए हम यदि तोड़ रहे हैं तो एकदम सॉफ्ट बना है अंदर से, इजीली कोई भी इसे खा सकता है। तो आप आलू पराठा इसी तरीके से ट्राई कीजिएगा हमारे तरीके से, और प्लीज़ कमेंट्स करके बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी। लाइक वीडियो अच्छा लगे तो please like share and subscribe कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं अगली रेसिपी में। Thank you.